question no.4 programming for problem solving lab write a program that accepts the temperature is centigrade and convert into fahrenheit using the formula c divided by 5 is equal to f minus 32 divided by 9 तो इस formula को हम लोग इस तरीके से भी लेख सकते हैं यह तीन तरीके इस तरीकों समय से आप लेख सकते हैं सबसे सिंपल यह है कि c is equal to f minus 32 bracket whole bracket into 5 divided by 9 तो हम लोग अपना program स्टार्ट करते program स्टार्ट करने के लिए सबसे प्रेवर्यवल्स ले लेते ले लिए लोट तो हमें दो चीजे की जरूरत हैं या तो लोट एक टो c की वैली चाहिए होगा और एक f एक वो एंटर करने का ची में हमें convert करना है तो हमें दोनों ले लिया ठीक है उसके बाद मैंने लिया थोड़ा पड़ा प्रेंट है में हम लोग एक श्ट्रिंग देते हैं कि अंटर कर से बेलियू में इस अपरेंट एंटर के पास डिस्प्लेए हो जाएगा अब अब scanf से हम value इंटर करवा लेते हैं scanf और float में है तो %f, क्या लिखे ही नहीं f ठीक है तो f हमने इंटर करा लिए यूजर है f इंटर करते हैं f इंटर करने के बाद हम क्या करने है अपना formula यूज करना है formula क्या था k equals to f minus 32 into 5 divided by 9 तो यह हमें formula अपना एंटर करते हैं अब formula एंटर होगा मतलब यहां से मैंने c में assignment operator के थुरू यह conversion के बाद अब हम लोग प्रेंट कर जेते हैं अंसर अपना print है यहां पर आगया अब हमारा आउट्पूट सी मेंने कितने लिए लोट में लिए तो पर्सेंटेंस एक और कॉम में लगा कि मैंने अब हम लोग आउट्पूट स्क्रीन को होल्ड करने के लिए get ch का यूज कर लेते है get ch ले लिया आउट्पूट स्क्रीन को होल्ड करा लिया अब हम लोग एंटर करते हैं वेल्यू इसमें परनाइट में और यह सल्सियस में तरवर्ट होगे हुआ है